हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल biovedics में। और आज हम लाए हैं एक और ज़रूरी वीडियो जिसमें हम बात करेंगे दोस्तों डायबिटीज़ रिवर्सल की। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं डायबिटीज़ रिवर्सल में आने वाली 5 बड़ी रुकावटों के बारे में, और ये वीडियो डायबिटीज़ वालों के लिए बेहद ज़रूरी है। दोस्तों आप समझिए कि अगर आप इन 5 रुकावटों को दूर कर पाते हैं तो आपका डायबिटीज़ रिवर्सल तेज गति से होगा और आप फिर से स्वस्थ जीवन जी पाएंगे। दोस्तों आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। और मैं आपको बताऊं दोस्तों कि डायबिटीज़ रिवर्सल एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, जटिल प्रोसेस है, जिसमें कोई निश्चित समय नहीं है। आप समझिए दोस्तों कि अगर आप अपनी डायबिटीज़ को रिवर्स करना चाहते हैं तो कम से कम 1 साल का समय जरूर लगेगा अगर आप स्टैंडर्ड कंडीशन में हैं तो। लेकिन अगर आप स्टैंडर्ड कंडीशन में नहीं हैं और आपको कुछ समस्याएं हैं जिनके बारे में आज हम बात करने वाले हैं, तो दोस्तों ये समय बढ़ भी सकता है। तो ये समस्याएं हैं जैसे कि शरीर में किसी तरह की सूजन या इन्फेक्शन का होना, शरीर में किसी भी तरह के पोषण की कमी होना, हार्मोनल इम्बैलेंस होना, ये भी एक बहुत बड़ा कारण है डायबिटीज़ रिवर्सल में डिले के लिए। फिर दोस्तों अत्यधिक कमजोरी या मोटापा होना और कहीं ना कहीं हार्ट, लीवर, किडनी आदि से संबंधित कोई भी समस्या होना। तो दोस्तों अगर आप इन समस्याओं से जूझ रहे हैं तो आपको समझना पड़ेगा कि आपका डायबिटीज़ रिवर्सल लेट होगा, धीमे होगा। इसके लिए आपको क्या करना है कि इन समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए आपको कुछ काम करने पड़ेंगे, कुछ सावधानियां बरतनी पड़ेंगी जिनके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों शरीर में किसी भी तरह के सूजन या इन्फेक्शन को लेकर के। तो मैं आपको बताऊं कि सूजन आना या किसी भी तरह का इन्फेक्शन, चाहे वो थोड़ा सा ही हो, दोनों से ही ब्लड शुगर बढ़ती है दोस्तों। इसलिए किसी भी स्थिति में इन समस्याओं को नज़रअंदाज बिल्कुल ना करें। इन दोनों समस्याओं को ठीक करना बेहद जरूरी है। फिर दोस्तों आप समझिए कि ये समस्याएं होती क्यों हैं। तो आप अनहेल्दी फूड खाते हैं, आप मैदे वाले आइटम खाते हैं या गलत समय पर खाते हैं, और देरी से सोना, देरी से जागना, ये जो खराब आदतें हैं इनकी वजह से ये समस्याएं उत्पन्न होती हैं, तो आप बचिए इनसे। फिर किसी भी तरह के न्यूट्रिशन की या पोषण की कमी होना। जी हाँ दोस्तों, किसी भी पोषक तत्व की कमी जैसे कि vitamin B3, B12, vitamin D या विटामिन C की कमी आपके डायबिटीज़ रिवर्सल की स्पीड को निश्चित रूप से धीमा कर देगी। आप समझिए दोस्तों कि आपको अपने भीतर न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी से बचना चाहिए, किसी भी तरह की डेफिशिएंसी हो। अगर आप इस डेफिशिएंसी को मैनेज कर पाते हैं तो आपका डायबिटीज़ रिवर्सल तेज गति से होना शुरू हो जाएगा और आप ठीक हो जाएंगे। फिर अगली बात करें दोस्तों हार्मोनल इम्बैलेंस की, तो आप समझिए कि हार्मोनल इम्बैलेंस जैसे कि थायराइड का बढ़ना या घटना, लेप्टिन हार्मोन, टेस्टोस्टेरोन, एस्ट्रोजन या प्रोजेस्टेरोन का बढ़ना या घटना, ये सब समस्याएं हैं जो आपके डायबिटीज़ रिवर्सल पर नकारात्मक प्रभाव डालती हैं। इसलिए दोस्तों अगर आपको डायबिटीज़ रिवर्सल का सही रिजल्ट चाहिए, समय पर रिजल्ट चाहिए, तो इस हार्मोनल इम्बैलेंस की समस्या से छुटकारा पाना पड़ेगा।
फिर अगली बात करें दोस्तों कि अत्यधिक कमजोरी होना या फिर मोटापा होना, ये भी एक बड़ी समस्या है कि अगर आप कमज़ोर हैं या फिर अधिक मोटे हैं तो दोनों ही परिस्थितियों में डायबिटीज़ रिवर्सल धीमा होगा। इसलिए दोस्तों अगर आप डायबिटीज़ रिवर्सल में रिजल्ट चाहते हैं तो आपको इस समस्या से छुटकारा पाना पड़ेगा और कहीं ना कहीं अपनी डाइट और न्यूट्रिएंट्स पर ध्यान देना पड़ेगा कि आप अपने मोटापे को कम कर पाएँ या फिर अपने ताकत को बढ़ा पाएँ। फिर अगली बात करें दोस्तों कि हार्ट, किडनी या लीवर संबंधी कोई अन्य समस्याएं हैं तो वो भी डायबिटीज़ रिवर्सल को धीमा करती हैं, चाहे वो समस्याएं छोटी हैं या बड़ी। इसलिए दोस्तों ये ज़रूरी हो जाता है कि आप इन समस्याओं को सुलझाएं, अपने डायबिटीज़ रिवर्सल को सक्सेसफुली प्राप्त करें। इसके लिए आप इन समस्याओं को दूर करने के लिए अपने डॉक्टर से संपर्क करें और प्रॉपर ट्रीटमेंट भी लें। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमें लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब भी करें। Thank you.